हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं स्नेहा, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं Maybelline Colossal Kajal का review. इसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके का kajal है, कितना इसका पिगमेंट है, एक स्वाइप में कितना अच्छा आपको रिजल्ट देता है, कितने टाइम तक ये चलता रहता है। तो इस तरीके की पूरी इन्फो मेरे चैनल पर देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल बटन को ऑन करके रख सकते हैं, ताकि जैसे ही मैं अपनी वीडियो चैनल पर डालूँ आप सबसे पहले नोटिफाई हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो मैं प्रोडक्ट आज आपके लिए लेकर आई हूँ उसको शेयर करना। अच्छा हाँ, प्रोडक्ट को शेयर करने के साथ साथ, मतलब प्रोडक्ट की इन्फो बताने के साथ साथ मैं आज आपको इसका demo भी देकर बताऊंगी कि मैं किस तरीके से इसको यूज करती हूँ as a kajal, as a liner अपनी आंखों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ प्रोडक्ट के बारे में। तो ये है प्रोडक्ट, ओके, जैसे सारे ऑलमोस्ट हमारे kajal होते हैं, मतलब सबके ऊपर अपनी पैकेजिंग का नाम वगैरह लिखा होता है, वही सब इसके ऊपर लिख रखा है, kajal के बारे में लिख रखा है। Maybelline New York the colossal kajal super black kajal है ये। इसके अलावा अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो आपको टू फिफ्टी से थ्री हंड्रेड के अराउंड ये आराम से इजिली अवेलेबल हो जाएगा, नायका, अमेजोन, फ्लिपकार्ट, इवन that आप अगर लोकल शॉप्स में भी जाते हो तो वहां पर भी आपको ये इजिली अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी आप देख रहे हो मैंने अपने आईज पे कुछ भी नहीं लगाया है, सिर्फ कुछ भी नहीं लगाया है। मैं आ, आपके सामने आपको लगा के दिखाती हूँ वाटर लाइन पे कि मैं कैसे लगाती हूँ। प्रोडक्ट की अगर मैं क्वांटिटी की बात करूँ तो बहुत अच्छी खासी क्वांटिटी इसकी आती है। काफ़ी टाइम तक अगर आप कंटिन्यूस भी लगाते हो तो टू मंथ से पहले आपका फिनिश नहीं होने वाला है, ठीक है। तो अब देखिए मैं आपको लगा कर दिखाती हूँ मैं कैसे लगाती हूँ वाटर लाइन पे। तो ये देखो आप, एक ही बार में इसने, मतलब ये देखो एक या दो स्वाइप पे इसने बिल्कुल अच्छा खासा ड्रॉ कर दिया मेरी लाइन में, मतलब kajal लग जाता है। अगर मैं इसकी स्टे की बात करूँ तो काफी टाइम तक, मतलब तीन चार घंटे से पहले तो ये कहीं जाता ही नहीं है kajal. बहुत अच्छा kajal है। मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मैं आईलाइनर के फॉर्म में इसको कैसे यूज करती हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, जो भी हमारे पास कोई लूज पाउडर होगा या आपके पास नॉर्मल पाउडर, टेलकम पाउडर होता है वो होगा, तो उसको लेना है आपको, ठीक है। उसको थोड़ा सा अपनी फिंगर में लेना पाउडर को, ये है। और फिर मैं क्या करती हूँ, पूरी जितनी भी मेरी आईलिड है उसके ऊपर पूरा पाउडर लगा लेती हूँ, बिल्कुल हल्का सा, ठीक है। ये मेरे पास वाइट पाउडर है, वाइट लूज पाउडर है शुगर का, दोनों आईलिड पे लगा लेती हूँ। आप चाहे तो टेलकम पाउडर भी लगा सकते हैं, सेम ही वर्क करता, कोई ज्यादा खास वो नहीं वर्क करता। अब ये पाउडर अच्छे से सेट हो चुका है। आप चाहे तो ब्रश की हेल्प से इसको साफ भी कर सकते हैं, थोड़ा सेट हो जाए तो बस, दैट्स इट, ठीक है। जब पाउडर सेट हो जाए तो उसके बाद आप जो आपका ये जो kajal है, मतलब इसको आप आईलाइनर की तरह ड्रॉ कर लीजिए अपनी आईज के ऊपर। यहाँ से इसको थोड़ा ऐसे पुश करके, ऐसे। अच्छा, अब मैं आपको बताऊंगी कि टेलकम लगाने का या फिर जो मेरा लूज पाउडर है वो लगाने का रीज़न क्या था। जैसे कहीं लोगों की आईज होती है, बहुत लोगों की आईज होती है बड़ी होती है, तो जो उनकी आईलिड होती है वो बिल्कुल भी यहाँ पे टच नहीं करती, ठीक है। तो उनका जो लाइनर है, अगर वो kajal को एज अ लाइनर भी लगाते हैं तो वो बिल्कुल ऊपर टच नहीं करता, मतलब ऊपर यहाँ पे निशान नहीं छोड़ता। But in case of hooded eyes वाले पर्सन, जैसे मेरी भी हुडेड आई है, तो हम क्या करते हैं, जब भी मैं kajal का एज अ लाइनर लगाऊं या फिर मैं लाइनर को एज अ लाइनर लगाऊं, तो मेरा जो लाइनर है वो ऊपर यहाँ पर टच हो जाता है, पूरी यहाँ पर लग जाता है, फैल जाता है, पूरा अच्छे से समझ हो जाता है और थोड़ा टाइम बाद मिट जाता है। तो मैं अब जब भी मैं लाइनर को लगाती हूँ, पहले मैं टेलकम पाउडर लगा लेती हूँ, तो ऐसे क्या होता है, ग्रीसीनेस यहाँ की खत्म हो जाती है और बिल्कुल यहाँ पे अच्छा सा ड्राई हो जाता है, बिल्कुल सेट हो जाता है। तो फिर मैं चाहे आईलाइनर लगाने के बाद अपनी आंखें पूरी ओपन भी कर लूं अगर, तो फिर भी जो मेरा आईलाइनर है वो यहाँ नहीं लगता और काफी टाइम तक स्टे भी करता है। तो ये काफी इफेक्टिव है, मैं हमेशा इसी को यूज करती हूँ। मेरे को लगता है जितने भी हुडेड आईज वाले हैं उनको इस ट्रिक को अपनाना चाहिए, ताकि वो भी एक अच्छा सा विंग्ड आईलाइनर या सिंपल आईलाइनर जैसा भी वो लगाना प्रेफर करते हैं, वो भी इसको अच्छे से एंजॉय कर सके। अब आप देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं लगेगा ऊपर। इस kajal के साथ ही नहीं, अगर आप नायका का भी kajal लेते हैं या कोई अदर ब्रांड लैक्मे का kajal लेते हैं, अगर आप चाहे तो उनके साथ भी इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। तो बस यही है कि अगर आप चाहें हुडेड आई वाले तो ऐसा kajal लगा सकते हैं। तो बस अगर मैं इसके प्रोज कॉन्स की बात करूं kajal की, तो सबसे पहली बात तो यही है कि थोड़ा सा कॉन्स ये है इसका कि ये एक्सपेंसिव है थोड़ा सा, बट अगर मैं प्रोज में देखूं तो ये एक्सपेंसिव तो है लेकिन वर्थ इट है। आपको जैसा रिजल्ट चाहिए एक स्वाइप में अच्छा आपको स्ट्रोक देता है, काफी लंबे आवर तक स्टे करता है, जल्दी से समझ नहीं होता है। अगर आपको जैसे मैंने ट्रिक बताई अभी कि kajal को आप कैसे लगा सकते हो, हाँ जैसे मैंने आपको अभी ट्रिक बताई, तो जैसे मैंने kajal को भी लगाया, पाउडर को लगा के या लूज पाउडर को लगा के भी अगर आप यूज करते हो तो बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो आप चाहें तो इस kajal के लिए जा सकते हैं, Maybelline Colossal Kajal के लिए सबसे बेस्ट kajal है ये। अभी तक की जितनी मेरी कलेक्शन है उनमें से जो मैं बोलूंगी टॉप फाइव में या टॉप फाइव में अगर मैं kajal में लूँ तो ये उनमें से एक kajal है। तो अगर आप इसी तरीके की वीडियोस मेरे चैनल पर और देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर बने रह सकते हैं और या मेरे को मोटिवेट करने के लिए आप एक लाइक कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी टॉपिक के साथ, एक अच्छे से demo के साथ, एक अच्छी सी टिप के साथ। तब तक के लिए बाय, टाटा, सी यू.